ये जो ग्लास स्लैब है ये रेक्टेंगुलर शेप का है, मतलब सामने से अगर आप इसको देख रहे हो ना तो ये आपको किस टाइप का दिखाई दे रहा है, एक रेक्टेंगल जैसा दिख रहा है। देखो इसको डायग्राम में शो करते हैं अपन। ये मान लो Rectangular glass slab है और इसकी थिकनेस हम लोग मान लेते हैं टी, तो एक टी थिकनेस का Rectangular glass slab है और इसके ऊपर एक लाइट इंसिडेंट होगी, रिफ्रैक्ट होकर इधर से बाहर निकलेगी, ठीक है। तो ये अपन ने एक Rectangular glass slab यहाँ पे कंसिडर कर लिया। अब एक लाइट रे को यहाँ पे इंसिडेंट करते हैं। मान लो ये कोई लाइट रे है और ये इस इंटरफेस के ऊपर यहाँ पे इंसिडेंट हो रही है। यहाँ पे एक नॉर्मल ड्रॉ करेंगे और एंगल ऑफ इंसिडेंस को डिफाइन करेंगे, तो ये वाला एंगल होगा angle of incidence I one, ये हो गई इंसिडेंट रे। समझ में आया क्या? लाइट रे इस पॉइंट के ऊपर इंसिडेंट हो रही है। कुछ नाम दे देते हैं इन पॉइंट्स को, ये वाला पॉइंट है के, ये वाला पॉइंट है एल, और अब यहाँ से लाइट रे रेयरर से डेंसर मीडियम में इंटर करेगी। ये वाला मीडियम क्या है, एयर, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लेते हैं म्यू ए, और ये क्या है यहाँ पे, ग्लास, तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लेते हैं म्यू और जी, एक छोटा जी लगा देते हैं जो ये शो करेगा कि ये ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। म्यू वन म्यू टू की जगह म्यू ए और म्यू जी लिख दिया, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। अब ये जो लाइट रे है ये देखो सीधी जाने की बजाय अब मीडियम चेंज हो गया ना यहाँ पे, तो अब ये बैंड होगी, किधर बैंड होगी, टुवर्ड्स द नॉर्मल। तो ये सीधी जाने की बजाय ऐसे लाइट रे सीधी जानी चाहिए थी, ऐसे जा रही थी, लेकिन ये क्या हुआ, टुवर्ड्स द नॉर्मल बैंड होगी। तो ये बैंड होके अब ये यहाँ पे जा रही है और यहाँ पे इंसिडेंट होगी, ठीक है। ये वाली लाइट रे है रिफ्रैक्टेड रे, यहाँ पे ये जो एंगल बनेगा इसको हम क्या बोलेंगे, angle of refraction R one. इतना समझ में आया? लाइट रे रेयरर से डेंसर मीडियम की तरफ जा रही है, टुवर्ड्स द नॉर्मल बैंड होगी, और एंगल ऑफ इंसिडेंस बना I one और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन क्या बना, आर वन, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे वापस से मीडियम चेंज हो गया, तो अब इससे ये बाहर निकलेगी। अब ये किधर जाएगी, डेंसर से रेयरर मीडियम। ग्लास क्या है, डेंसर मीडियम है, एयर क्या है, रेयरर, रेयरर मीडियम है। तो अब ये सीधी जाने की बजाय, ऐसे सीधी जाने की बजाय ऐसे सीधी नहीं जाएगी, किधर बैंड होगी, तो यहाँ पे एक नॉर्मल ड्रॉ कर लेते हैं। और अब इसको अवे फ्रॉम द नॉर्मल, यानी नॉर्मल से दूर हटना है, दूर हटेगी और आप क्या ऑब्जर्व करोगे कि पहले वाली जो डायरेक्शन है उसी के ये पैरेलल पास हो जाएगी, मतलब पहले जैसे जा रही थी ना उसी के पैरेलल पास होगी। इसका रीज़न ये है क्योंकि ये जो ग्लास स्लैब है इसके दोनों इंटरफेस पैरेलल हैं, इनके बीच का एंगल कितना है, जीरो। अभी हम इसको प्रूव करेंगे कि ये इनिशियल डायरेक्शन जो थी ना इस लाइट रे की वो चेंज नहीं हुई है, मतलब उसी डायरेक्शन में जा रही है। इसको हम प्रूव करेंगे, तो देखते हैं। अभी अभी हमने डायग्राम बनाया तो उसमें हमने क्या शो किया कि ये light ray away from the normal bend हो गई क्योंकि ये डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ जा रही है। और ये वाला एंगल होगा यहाँ पे अब यहाँ पे लाइट रे इंसिडेंट हुई है तो इसको बोलेंगे angle of incidence I two, और यहाँ पे रिफ्रैक्ट होके इससे बाहर निकलेगी, इसका मतलब ये, ये वाला कौन सा एंगल होगा, angle of refraction R two. ये बात भी समझ में आई होगी, है ना। सिंपल एकदम, दो बार रिफ्रैक्शन हुआ, एक बार यहाँ पे होगा और दूसरी बार यहाँ पे होगा। अब क्या ऑब्जर्व कर रहे हो, सबसे पहले तो हम ये, अ, प्रूव करेंगे कि जो लाइट रे है उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हुई, इनिशियली जिस डायरेक्शन में जा रही थी उसी के पैरेलल फाइनली ये जा रही होगी, ऐसा प्रूव करेंगे। इसको प्रूव करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पे नॉर्मल से इंसिडेंट रे ने कितना एंगल बनाया है आई वन, और यहाँ से रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल से कितना एंगल बनाया है आर टू। अगर आप इन दोनों को इक्वल प्रूव कर देते हो तो इससे ये प्रूव हो जाएगा कि जो डायरेक्शन है वो चेंज नहीं हुई, क्योंकि रेफरेंस जो, जो लाइन है ना, यहाँ पे भी क्या है नॉर्मल, यहाँ पे भी क्या है नॉर्मल। तो अगर नॉर्मल से दोनों जगह पे एंगल सेम बनेगा, मतलब I one और are to अगर बराबर होंगे, तो इससे सिंपली ये चीज़ प्रूव होगी कि जो, अ, इलेक्ट, ये जो, अ, लाइट रे है ये इनिशियल डायरेक्शन से डिफ्लेक्ट नहीं हुई है, उसी डायरेक्शन में फाइनली जा रही है। तो इसको प्रूव करना है। तो इसके लिए देखो मैं स्नेल्स लॉ यूज़ करूँगा। अगर मैं इस पॉइंट पे देखता हूँ तो इस पॉइंट के ऊपर जो मीडियम है वो कौन सा है, एयर, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू ए, और ये वाला कौन सा मीडियम है, ये है ग्लास, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू जी। ठीक है, दोनों में एंगल मुझे पता है, तो मैं सिंपली यहाँ पे स्नेल्स लॉ अप्लाई कर सकता हूँ। स्नेल्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या लिखेंगे बताओ, ये है म्यू ए, तो म्यू ए इंटू इस मीडियम में लाइट रे ने कितना एंगल बनाया आई वन, तो sine I one, it should be equals to, और यहाँ पे इस मीडियम के लिए क्या लिखोगे म्यू जी, और इस मीडियम में लाइट रे ने एंगल बनाया आर वन, तो साइन आर वन। आई बात समझ में, सिंपल एकदम। देखो mu A sine I one equal होगा mu g sine R one के, तो यहाँ से mu g upon mu A क्या आएगा, mu g upon mu A, बताओ क्या लिखूं, sine I one upon sine R one. ठीक है, ये एक इक्वेशन अपने पास आ गई। ठीक है, अब हम यहाँ पे इस पॉइंट के ऊपर वापस से स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे। इस पॉइंट को भी नाम दे देते हैं के एल, इसको एम बोल देते हैं, और ये लाइट रे है एन, तो एम एन लाइट रे यहाँ से रिफ्लेक्ट होके बाहर निकल रही है। इस पॉइंट एम के ऊपर देखो, ये वाला मीडियम है म्यू जी, तो mu g into sine I two, Snell's law के अकॉर्डिंग मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और उस मीडियम में लाइट रे ने जो भी एंगल बनाया है कौन सा है आई टू, इनका मल्टीप्लीकेशन हमेशा कांस्टेंट होगा, तो mu g into sine I two equal होगा mu A sine R two. ठीक है, और इससे अगेन अपन क्या करेंगे, mu g upon mu A, ये वाली चीज़ें वापस कैलकुलेट करके देखेंगे कि यहाँ पे mu g upon mu A क्या आता है। Mu g upon mu A बनेगा sine R two upon sine I two, simple एकदम। देखो ये दूसरी इक्वेशन अपने पास आ गई। अब एक चीज़ देखो, यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में जो लेफ्ट हैंड साइड है वो इक्वल है, तो राइट हैंड साइड भी इक्वल होगी। तो लिख दो sine I one upon sine R one equal होगा sine R two divided by sine I two, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है इसलिए राइट हैंड साइड भी इक्वल होनी चाहिए, इसलिए हमने दोनों इक्वेशंस को इक्वल पुट किया है। अब यहाँ पे थोड़ी सी ज्योमेट्री यूज़ करते हैं। देखो यहाँ पे एक जेड जैसा बन रहा है, ये वाला दिखा सबको, ये एक जेड बना और इस जेड के अंदर ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये अल्टरनेट एंगल है, और अल्टरनेट एंगल हमेशा क्या होते हैं, बराबर। इसका मतलब आर वन और आई टू तो हमेशा बराबर होंगे ज्योमेट्री के अकॉर्डिंग। तो हियर अपन लिख देते हैं angle R one, angle R one और एंगल आई टू, ये दोनों क्या है, इक्वल है। ये ज्योमेट्री से हमको पता चला, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप इस इक्वेशन में देखोगे तो ये है आर वन और ये है आई टू। अगर आई आर वन और आई टू इक्वल हैं तो ये वाली टर्म और ये वाली टर्म क्या होगी, बराबर। तो ये दोनों साइड में क्या हो जाएगी, कैंसिल। और क्या है यहाँ पे, sine I one equals to sine R two, जिसका मतलब ये है दोनों साइड में साइन फंक्शन है, दोनों को हटा दो, दोनों साइड में इन्वर्स ले लेंगे तो ये होगा I one और ये होगा are to. या ऐसे बोल दो कि ये दोनों तभी इक्वल होंगे, ये वाली इक्वेशन तभी इक्वल हो सकती है, मतलब दोनों साइड इक्वल तभी हो सकती है जब I one किसके बराबर हो, are to के बराबर हो। तो ये अपने पास में एक कंक्लूजन निकल के आया कि I one और are to angle, ये I one और ये are to angle है, ये यहाँ पे इक्वल है, है ना। क्या प्रूव हुआ है यहाँ पे, अगर ये एंगल इक्वल प्रूव है तो इससे क्या पता चला कि जो लाइट रे है उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हुई है, वो थोड़ा सा साइड में जरूर शिफ्ट हो गई लाइट रे। देखो सीधी ऐसे जा रही थी, अगर ये ग्लास नहीं होता तो ऐसे चली जाती है लाइट रे, लेकिन अभी क्या हुआ, पहले इधर मुड़ी फिर थोड़ा उधर मुड़ी और फाइनली उसी डायरेक्शन के पैरेलल जा रही है जिस डायरेक्शन में ये पहले जा रही थी। इसका मतलब यहाँ पे एक लेटरल डिस्प्लेसमेंट आ गया। लेटरल मतलब एक साइड में ये शिफ्ट हो गई थोड़ा सा, लेकिन जैसे पहले इधर जा रही थी तो अभी भी उसी डायरेक्शन में जा रही है, थोड़ा सा साइड में शिफ्ट हो गई, है ना। तो यहाँ पे ये जो इसका एक डिस्प्लेसमेंट हुआ ना, यहाँ पे थोड़ा जो साइड में ये शिफ्ट हुई, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट। ये वाला जो डिस्प्लेसमेंट होगा ना इसका, कि साइड में ये थोड़ा सा शिफ्ट हो रही है। मैंने क्या किया, इस एम पॉइंट से इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ऐसे एम पॉइंट से क्या किया, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, तो ये मुझे डिस्टेंस मिल जाएगी और इस डिस्टेंस को हम क्या बोलेंगे, इस डिस्टेंस का नाम हमने रखा लेटरल डिस्प्लेसमेंट।
क्या बोलते हैं इसको, क्या बोलेंगे? Lateral displacement. Light ray initial direction से जितना लेटरली या साइड में शिफ्ट हो गई उसी का नाम क्या है? Lateral displacement. आया समझ में? तो पहली चीज तो हमको ये प्रूव करके बतानी होती है इसमें, इस टॉपिक के अंदर, कि लाइट रे की डायरेक्शन चेंज नहीं हुई। मतलब अगर दो पैरेलल इंटरफेस है, ऊपर वाला इंटरफेस और नीचे वाला इंटरफेस अगर पैरेलल है तो लाइट रे की डायरेक्शन चेंज नहीं हो सकती। अगर लाइट रे की डायरेक्शन चेंज करनी है तो उसके लिए इन दोनों इंटरफेस के बीच में एक एंगल होना चाहिए, मतलब ये दोनों पैरेलल नहीं होने चाहिए। अगर इनके बीच में कोई एंगल होगा, थोड़ा सा ये एक दूसरे से इंक्लाइन रहेंगे, उस कंडीशन में लाइट रे की डायरेक्शन चेंज होगी। और इस टाइप की चीज़ आप आगे पढ़ोगे जिसको हम बोलते हैं प्रिज्म। प्रिज्म पढ़ेंगे जिसमें क्या होगा, दो इंटरफेस होंगे जिनके बीच में एक एंगल रहेगा और लाइट रे इधर से आएगी और इधर से बैंड होकर किसी दूसरी डायरेक्शन में जा रही होगी। तो डायरेक्शन चेंज होने के लिए क्या जरूरी है, इन दोनों इंटरफेस के बीच में एक एंगल होना चाहिए। अगर दोनों पैरेलल हैं तो लाइट रे की डायरेक्शन चेंज नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, एक लेटरल डिस्प्लेसमेंट क्रिएट होगा। आई बात समझ में? ठीक है, सिंपल एकदम, ठीक है। अब ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट भी कैलकुलेट करके बताओ, तो इसमें छोटी सी कैलकुलेशन और करेंगे और इस लेटरल डिस्प्लेसमेंट को कैलकुलेट करके देखेंगे। ये वाला जो पॉइंट है इसको एन डैश बोल देता हूँ मैं, तो एम एन डैश क्या है यहाँ पे, लेटरल डिस्प्लेसमेंट, ये कैलकुलेट करना है। लेटरल डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करेंगे और उसके लिए यहाँ पे कुछ एंगल वगैरह अपन डिफाइन कर देते हैं। जैसे ये वाला जो एंगल है ना यहाँ पे, ये वाला एक छोटा सा एंगल देखो, लाइट रे ऐसे सीधी जा रही थी और सीधी जाती जाती यहाँ पे थोड़ा सा टुवर्ड्स द नॉर्मल बैंड हुई है, तो इस एंगल को एक नाम दे देते हैं। मान लो ये एंगल है डेल्टा, ऐसे कुछ नाम दे दिया इसको कि ये कोई डेल्टा एंगल बन रहा है यहाँ पे। अब अगर मैं इस राइट एंगल ट्रायंगल को देखूँ, ध्यान से देखो इस राइट एंगल ट्रायंगल को, इस एंगल डेल्टा के सामने ये क्या होगा, परपेंडिकुलर, और ये सबसे बड़ी वाली लाइन ये क्या होगी, हाइपोटेनियस, और ये, ये वाला क्या होगा, बेस, ठीक है ना। सबसे बड़ी लाइन हमेशा हाइपोटेनियस और एंगल के सामने हमेशा परपेंडिकुलर। अब मुझे ये कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो मैं हाइपोटेनियस और परपेंडिकुलर में एक रिलेशन यहाँ पे लिखूंगा। क्या रिलेशन होता है दोनों में, साइन थीटा। तो साइन डेल्टा इक्वल्स टू क्या लिखूं, परपेंडिकुलर यानी M N dash divided by hypotenuse क्या है, एल एम। समझ में आया ये, ये क्या लिखा हमने, sine delta equals to M N dash upon L M. और यहाँ से एम एन डैश क्या आएगा, M N dash equals to आएगा एल एम साइन डेल्टा। हमको क्या चाहिए यहाँ पे, एम एन डैश की वैल्यू चाहिए, तो एम एन डैश हमको कैलकुलेट करना है जो किसके बराबर है, एल एम साइन डेल्टा के बराबर है, ठीक है। ये एल एम कैलकुलेट करो, अब एल एम ये वाली डिस्टेंस है, तो यहाँ पे मुझे ये पता है कि इस ग्लास स्लैब की थिकनेस कितनी है, टी। ये वाला जो थिकनेस है ये कितना है, टी। मतलब मुझे अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा और एक डायग्राम बनाऊँ, इस वाले नॉर्मल को मैंने आगे एक्सटेंड किया तो यहाँ पे अगेन एक राइट एंगल ट्रायंगल, ट्रायंगल बनेगा, है ना। ये क्या बन गया, एक राइट एंगल ट्रायंगल, जिसमें ये वाली साइड क्या है, हाइपोटेनियस, और ये वाली साइड क्या होगी, अगर मैं इस एंगल को कंसिडर करता हूँ तो आर वन के सामने ये परपेंडिकुलर है, ये बेस होगा।
बेस मुझे ऑलरेडी पता है टी के बराबर है, और ये वाली साइड मुझे कैलकुलेट करनी है। कौन सी वाली साइड? एल एम, यानी हाइपोटेनियस कैलकुलेट करना है ताकि मैं यहाँ पे पुट कर पाऊँ। तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में देखो हाइपोटेनियस और बेस, इनमें क्या रिलेशन होगा? Cos R one. Cos R one क्या लिखूंगा? बेस यानी टी और हाइपोटेनियस यानी एल एम। तो एल एम क्या आएगा? T upon cos R one, और ये वैल्यू उठा के वहां पे पुट कर दो। तो जो लेटरल डिस्प्लेसमेंट है, लेटरल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, एम एन डैश, ये किसके बराबर आएगा? इसको हम लिखेंगे एल एम की जगह लिखेंगे T upon cos R one into क्या करना है, साइन डेल्टा। और ये जो डेल्टा है इसको भी आप आई वन आर वन के टर्म्स में लिख सकते हो। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला जो एंगल है ये है आई वन, और इसके जस्ट वर्टिकली अपोजिट ये पूरा का पूरा एंगल क्या होना चाहिए, I one के बराबर होना चाहिए। देखो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, ये दोनों एक दूसरे को कट कर रही है, तो इनके दोनों साइड में वर्टिकली अपोजिट ये वाले जो एंगल होंगे ना I one और ये पूरा एंगल जो भी है ये I one के बराबर ही होगा। अब इसको हमने दो पार्ट्स में लिख रखा है पूरे एंगल को, आर वन प्लस डेल्टा। तो आर वन प्लस डेल्टा किसके बराबर है, I one के बराबर है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ कि आर वन यहाँ पे बराबर, आर वन नहीं, आर वन प्लस डेल्टा यहाँ पे बराबर है I one के। तो डेल्टा किसके बराबर होगा, I one minus R one. और फिर इस इक्वेशन से हम क्या लिख सकते हैं, एम एन डैश यानी लेटरल डिस्प्लेसमेंट इक्वल्स टू जो डेल्टा है उसको रिप्लेस कर दो। किससे रिप्लेस करना है, I one minus R one से। समझ में आया कि divided by cos R one, ठीक है। ये आ गया अपने पास में लेटरल डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला, ठीक है। डेरिवेशन ही आता है ज़्यादातर, इस पर न्यूमेरिकल रेयर केस में ही पूछा जाता है। आपको ज़्यादातर क्या मिलेगा, एक rectangular glass slab से रिफ्लेक्शन को एक्सप्लेन करो, बस ये क्वेश्चन मिलेगा जिसमें आपको ये कैलकुलेट करके बताना होता है। एंगल बराबर प्रूव कर देंगे I one equals to R two, और दूसरी चीज़ क्या प्रूव, अ, कैलकुलेट करेंगे, लेटरल डिस्प्लेसमेंट, ये हमको बताना होता है, ठीक है। यहाँ पे देखो ग्लास स्लैब की थिकनेस जितनी ज़्यादा होगी, टी की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग लेटरल डिस्प्लेसमेंट उतना ही ज़्यादा होगा। टी अगर बढ़ेगा तो यहाँ पे लेटरल डिस्प्लेसमेंट बढ़ेगा, मतलब जो लाइट रे है उसकी डायरेक्शन तो चेंज नहीं होगी, लेकिन वो जितना ज़्यादा थिकनेस होगी ग्लास स्लैब की, ये साइड में उतना ही ज़्यादा शिफ्ट होती जाएगी, मतलब ये वाली डिस्टेंस बढ़ती जाएगी। फिर ये फॉर्मूला ये बता रहा है अपन को, ठीक है। ये इसका कंक्लूजन है।